नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। बिहार BJP के प्रदेश अध्यक्ष Dr. Sanjay Jaiswal के द्वारा बिहार में कानून व्यवस्था को लेकर फेसबुक पर लिखे जाने के बाद प्रदेश में सियासत तेज हो गई है। बिहार में सुशासन की बात करने वाले नीतीश सरकार के खिलाफ उनके ही साथी BJP ने मोर्चा खोल दिया है। विपक्ष तो पहले से ही कानून व्यवस्था को लेकर सरकार पर सवाल खड़ा करती रही है, लेकिन सत्ता के साझेदार BJP ने भी प्रदेश में कानून व्यवस्था पर सवाल खड़ा कर दिया है। सबसे खास बात तो यह है कि BJP के प्रदेश अध्यक्ष Dr. Sanjay Jaiswal ने अपनी ये नाराजगी सोशल मीडिया पर जाहिर की है। Dr. Sanjay Jaiswal ने अपने फेसबुक पर जिन शब्दों का इस्तेमाल किया है, उससे तो यही लगता है कि संजय जायसवाल अपनी ही सरकार को कोस रहे हैं। Dr. Sanjay Jaiswal ने अपने फेसबुक वॉल पर लिखा है कि सुबह बेतिया से Patna की ओर चला हूं, रास्ते में सेमरा में जनता ने सड़क जाम कर दिया। उनसे मिलने से पता चला कि सेमरा में आए दिन चोरी हो रही है और आज जब गांव वालों ने चोर को पकड़ने का प्रयास किया तो वह मोटरसाइकिल छोड़कर भागने में सफल हुआ। तुरकौलिया थाना प्रभारी को फोन किया गया तो उल्टे में वह गांव वालों को धमकाने लगा कि हम आएंगे तो तुम ही लोगों को गिरफ्तार करेंगे। संजय जायसवाल ने आगे लिखा है कि पूर्वी चंपारण के थानों में बहुत अव्यवस्था हो गई है। रक्सौल से लेकर मोतिहारी तक लगातार अपराध की घटनाएं हो रही है और मोतिहारी पुलिस प्रशासन अपराधियों को पकड़ने में अक्षम सिद्ध हो रहा है। रक्सौल हत्याकांड के बारे में भी मैंने बात की थी, पर नतीजा अभी तक नहीं निकला। मैं आज स्वयं डीजीपी से मिलकर पूर्वी चंपारण जिले के कानून व्यवस्था के बारे में बात करूंगा। इस पूरे मामले को लेकर कांग्रेस ने BJP और नीतीश सरकार पर जोरदार हमला बोला है। कांग्रेस प्रवक्ता Premchandra Mishra ने कहा है कि BJP प्रदेश अध्यक्ष के द्वारा अपनी ही सरकार के ध्वस्त हो चुके कानून व्यवस्था पर सवाल खड़ा करना अपने आप में पाखंड है। उन्होंने कहा कि आज नीतीश कुमार की कार्यशैली और उनके लचर कानून व्यवस्था को लेकर सहयोगी दल सवाल उठा रहे हैं, लेकिन वो अपने इशारों पर JDU को नचा रहे हैं। वह अगर अपनी फेसबुक पर लिखते हैं कि बिहार में कानून व्यवस्था खत्म हो गई है, बिहार में कानून का राज खत्म हो गया है, डीजीपी से मिलेंगे तो वह डीजीपी से क्यों मिलेंगे? उनके अपने दो दो डिप्टी सीएम हैं, आप CM Nitish Kumar से मिलिए। इधर राजद प्रवक्ता Mrityunjay Tiwari ने कहा कि दरअसल BJP मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर दबाव बनाना चाहती है, क्योंकि गृह विभाग नीतीश कुमार के पास है, इसलिए संजय जायसवाल ने सोची समझी राजनीति के तहत ही यह बात कही है। इसका जवाब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को स्वयं देना चाहिए। इधर BJP प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि Dr. Sanjay Jaiswal बेतिया से Patna आ रहे थे, सड़क जाम में फंसे वहां के लोगों से बात करने पर पता चला कि चोरी की घटनाएं हो रही है। प्रशासन के लोग कार्रवाई नहीं करते हैं, सूचना देने वालों को ही धमकाने का काम करते हैं। प्रेम रंजन पटेल ने आगे कहा कि संजय जायसवाल ने चिंता प्रकट की है। उन्होंने कहा है कि सरकार की नीति है कि अपराधियों को और अपराध के खिलाफ Zero tolerance. खुद संजय जायसवाल डीजीपी से मिलकर इन बातों को रखने का काम करेंगे। ऐसे में बिहार की सियासत और तेज हो गई है।
BJP द्वारा Bihar में कानून व्यवस्था पर सवाल उठाने के बाद से विपक्ष कह रही है कि BJP नीतीश सरकार पर दबाव बना रही है। Bihar से जुड़े हुए और ऐसे ही ताजा तरीन वीडियो के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।